आज अपन Rajsthan gk के क्वेश्चन पढ़ेंगे। तो जीके के क्वेश्चनों को अपन चित्र के माध्यम से पढ़ेंगे। चित्र का मतलब यह है कि चित्र देखने से आपको अच्छे से क्वेश्चन याद हो जाएगा। और पिछले वीडियो में आपका जो क्वेश्चन था उन्हों उसमें जिन जिन लोगों ने आंसर दिया है उनका भी नाम बताया जाएगा। यहाँ पे अपना फर्स्ट क्वेश्चन है कि पन्ना मीणा की बावड़ी स्थित है। पन्ना मीणा की बावड़ी कहाँ पे स्थित है? ऑप्शन है आभानेरी दौसा में, आमेर जयपुर में, अलवर सूरतगढ़। जो पन्ना मीणा की बावड़ी स्थित है ये आमेर जयपुर में स्थित है। राइट आंसर होगा बी। यहाँ पे अपन फर्स्ट ऑप्शन की बात करें तो यहाँ पे अपना फर्स्ट ऑप्शन है आभानेरी दौसा में चांद बावड़ी स्थित है। याद रखिएगा चांद बावड़ी कहाँ पे स्थित है? आभानेरी दौसा में। यहाँ पे अपन सेकंड ऑप्शन की बात होगी आमेर में पन्ना मीणा की बावड़ी स्थित है। और थर्ड ऑप्शन है अलवर, इसमें नीमराणा की बावड़ी स्थित है। थर्ड ऑप्शन है सूरतगढ़, सूरतगढ़ में रंग महलों की बावड़ी स्थित है। आभानेरी में चांद बावड़ी स्थित है, नीमराणा की बावड़ी अलवर में स्थित है और रंग महलों की बावड़ी सूरतगढ़ में स्थित है। ये बात आप ध्यान रखिएगा। पिछले वीडियो का जो क्वेश्चन था वो अपना ये क्वेश्चन था कि प्रसिद्ध नर्तक की गुलाबो किस नृत्य से संबंधित थी। अब इसका राइट आंसर है कालबेलिया। अब जिन जिन लोगों ने इसका आंसर दिया है उनका नाम है, तो पूजा ने इसका राइट आंसर दिया है, बादल ने इसका राइट आंसर दिया है, हाड़ौती म्यूजिक ने इसका राइट आंसर दिया है, यहाँ पे वीरेंद्र ने इसका राइट आंसर दिया है और सुरेंद्र ने इसका राइट आंसर दिया है और रक्षिता ने भी इसका राइट आंसर दिया है। इन लोगों ने कल का जो क्वेश्चन था पिछले वीडियो का उनका राइट आंसर दिया है। यहाँ पे अपना सेकंड नंबर का क्वेश्चन है कि मुर्किया आभूषण पहने जाते हैं। मुर्किया होती है वो कहाँ पे पहनी जाती हैं? तो यहाँ पे आपको चित्र से भी पता चल रहा होगा कि मुर्कियाँ कहाँ पे पहने जाती हैं। तो चित्र से अपने आप पता चल रहा है कि मुर्कियाँ कैसी होती है, एक तो ये बात आपको पता चल गई, और ये कहाँ पे पहने जाती है ये बात आपको पता चल गई। तो मुर्कियाँ कान में पहनी जाती है ये बात आपको पता चली गई, और मुर्कियाँ ऐसी होती है गोल गोल सी जो कान में पहनी जाती है। अगर आभूषणों से रिलेटेड आपको डिटेल में वीडियो देखना है तो आप हमारे प्ले लिस्ट में जाके आभूषणों से रिलेटेड और आभूषणों के जितने भी क्वेश्चन बनते हैं उन क्वेश्चनों की भी हम बात कर चुके हैं, तो आप हमारे प्ले लिस्ट में जाके उन वीडियो को देख सकते हो, क्योंकि आपकी एग्जाम में आभूषण में से दो या तीन क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। जो ये मुर्कियाँ होती है ये कान में पहनी जाती हैं। और एक दांत का बहुत मोस्ट क्वेश्चन बनता है कि दांत में एक ही आभूषण पहना जाता है, चूप। क्या पहना जाता है? दांत में चूप पहना जाता है। दांत जो अपने सामने वाले दो दांत होते हैं उनके मतलब गोल गोल सी चमक सी येलो कलर की परत सी होती है, तो उसे बोलते हैं चूप। तो वो दांत का आभूषण है चूप ओनली। और अपन को नाक कान हाथ इनके सबके आभूषण देखना है तो आप हमारे डिटेल में वीडियो देख सकते हो।
यहाँ पे अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजस्थान का वह किला जिसे गढ़बीटली के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन है आबू का किला, अजमेर का किला, बूंदी का किला या आमेर का किला। अब राजस्थान का वह किला जिसे गढ़बीठली के नाम से जाना जाता है तो अजमेर का किला को गढ़बीठली के नाम से जाना जाता है। ये आपको अजमेर का किला दिख रहा होगा, ये तारागढ़ में स्थित है, अरावली पर्वतमाला पर। कहाँ पे स्थित है? तारागढ़ में स्थित है और अरावली पर्वतमाला पर स्थित है। गढ़बीटली का किला है जो अजमेर में स्थित है। आपको पूछ लिया जाए कि ये अरावली पर्वतमाला पर कौन सा किला स्थित है तो वो है अजमेर का किला पर गढ़बीठली स्थित है। यहाँ पे अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रसिद्ध चौरासी खंबा की छतरी कहाँ पे स्थित है? ऑप्शन है कोटा में, उदयपुर में, डूंगरपुर में या बूंदी में। जो चौरासी खंबा की छतरी है वो बूंदी में स्थित है। राइट आंसर होगा द. अब पूछ ले कि आपको पटवा की हवेली कहाँ पे स्थित है, तो पटवा की हवेली है उदयपुर में स्थित है। पटवा की हवेली कहाँ पे स्थित है? उदयपुर में पटवा की हवेली स्थित है और चौरासी खंबा की छतरी बूंदी के माया स्थित है। ये आपको छतरी देख के अच्छे से समझ में आ रहे होंगे कि ये ऐसी छतरियां हैं, चौरासी छतरी है और ये बूंदी में स्थित है। यहाँ पे अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है, अफरी मतलब सूक्ष्म वन अनुसंधान संस्थान कहाँ पे स्थित है? ऑप्शन है नागौर में, बाड़मेर में, जैसलमेर में और जोधपुर में। तो ये सूक्ष्म वन अनुसंधान संस्थान स्थित है, ये जोधपुर में स्थित है। राइट आंसर होगा द. और एक बात करें, यहाँ पे अपन को क्वेश्चन पूछते हैं काजरी, काजरी कहाँ पे स्थित है? तो ये काजरी भी जोधपुर में स्थित है, इसका भी बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है। और अफरी सूक्ष्म वन अनुसंधान संस्थान ये भी जोधपुर में स्थित है। तो आप यहाँ पे इसका चित्र देख सकते हो, सूक्ष्म वन अनुसंधान संस्थान का जो जोधपुर में स्थित है। यहाँ पे अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजस्थान में तीन नेत्र गणेश जी का मंदिर कहाँ पे स्थित है? ऑप्शन है रणथंभौर, सरिस्का, दर्रा व गजनेर में। जो राजस्थान में तीन नेत्र गणेश जी का मंदिर है वो रणथंभौर सवाई माधोपुर में स्थित है। कहाँ पे स्थित है? रणथंभौर सवाई माधोपुर में स्थित है। राइट आंसर होगा ए। यहाँ पे अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रसिद्ध आदिवासियों का मेला बणेश्वर किस जिले में आयोजित किया जाता है? ऑप्शन है डूंगरपुर, उदयपुर, राजसमंद व भीलवाड़ा। इस क्वेश्चन का आप आंसर कमेंट में दीजिएगा। यहाँ पे अपना जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है कि करणी माता का मंदिर में सफ़ेद चूहों को क्या कहा जाता है? एक तो क्वेश्चन ऐसे ही पूछ लेते हैं कि सफ़ेद चूहे कौन से मंदिर में पाया जाता है या कौन सी माता के मंदिर में पाया जाता है? तो सफ़ेद चूहे करणी माता के मंदिर में पाए जाते हैं। इन चूहों को क्या कहा जाता है? ऑप्शन है सुबा, कारा, काबा या काया। तो इन सफ़ेद चूहों को कहा जाता है काबा। राइट आंसर होगा स। यहाँ पे अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मारवाड़ के पंच पीरों में किसका नाम लिया जाता है? ऑप्शन है भोमिया जी, तेजा जी, देवनारायण जी और गोगा जी। मारवाड़ के जो पंच पीर होते हैं ये बहुत मोस्ट है, एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि कौन सा पंच पीर, पंच पीर है।
कौन सा पंचपीर है कौन सा नहीं है, तो इनका आपको ट्रिक बताया जाएगा। यह है मारवाड़ के पंचपीरों के किसके नाम में लिया जाता है, तो भोमिया जी, तेजा जी और देवनारायण जी ये पंचपीर नहीं है, गोगा जी पंचपीर है। तो जो पंचपीर है उनको याद करने की ट्रिक है, गो गोपा मेरा है तेजा नहीं, गोपा मेरा है तेजा नहीं। गो मतलब गोगा जी, पा मतलब पापू जी, मैं मतलब मेरा जी और रा मतलब रामदेव जी। और जो तेजा जी है वो पंचपीरों में शामिल नहीं है, ये बात आप ध्यान रखिएगा। यहाँ पे अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तेजा जी के पुजारी को क्या कहते हैं। ऑप्शन है घोड़लिया, पंडा, पुजारी व महाराजा। तो जो तेजा जी के पुजारी होते हैं उसे कहते हैं घोड़लिया। राइट आंसर होगा ए।